जय श्री हरि। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे इंसान के दुख के पांच कारण कौन से हैं। कम से कम पांच कारण ऐसे हैं जो हमारे दुख को सदा बढ़ाते रहते हैं। यदि कह दें कि यही पांच कारण हमारे दुखों का कारण है तो यह गलत नहीं होगा। कृपया ध्यान से पढ़ें और समझें। पहला कारण, ईश्वर के मंगलमय दान को छोड़कर जो नहीं है उसके लिए परेशान रहने की आदत। जैसे माँ बच्चे के रोने की परवाह ना करके उसे स्नान कराती है, शरीर पर जमे हुए मैल को रगड़ रगड़ कर धोती है, उसके कपड़े बदलती है। अगर माँ बच्चे के रोने की परवाह कर उसे स्वच्छ रखना छोड़ दे तो बच्चा अवश्य ही बीमार हो जाएगा। अज्ञानवश रोना तो बच्चे का स्वभाव है। माँ उस और दृष्टि नहीं करेगी क्योंकि माँ अपने बच्चे से निश्चल प्रेम करती है। इसी तरह जीवन में हमें जो भी फल रूप में प्राप्त हो रहा है उन सब के आगे पीछे मंगल में ईश्वर का मंगल विधान काम करता है। ईश्वर हमें जो भी देते हैं उसमें हमारा विकास होना निश्चित है, मगर अज्ञानतावश हम बच्चे की तरह रोने लगते हैं। नंबर दो, हमारा मलिन स्वार्थ। दूसरों का कुछ भी हो, उसका चाहे अहित हो, वह चाहे दुखी हो, उससे कोई भी मतलब ना रखते हुए सिर्फ अपने बारे में सोचना, हमारा भला होना चाहिए, हमें सुख मिलना चाहिए। तीसरा कारण है पद पद पर भयभीत होना। क्या ये संभव है कि ईश्वर हमारी आवश्यक वस्तु को हमसे छीन ले अथवा हमारी आवश्यक वस्तु हमें ना दे? यदि हमारा कोई सच्चा मित्र है वो भी हमारे साथ ऐसा नहीं करता, तब ईश्वर जो हमसे निश्चल प्रेम करते हैं वह ऐसा क्यों करेंगे? मगर फिर भी हम हर पल भयभीत रहते हैं। नंबर चार, हमारी मनमानी आदतें। हमें जो करना चाहिए उसे छोड़कर जो नहीं करना चाहिए हम सब वही करते रहते हैं। नंबर पाँच, हमारा अहंकार भाव। हम हर कर्म का कर्ता स्वयं को मानते हैं, जैसे ये मैंने किया, वह मैंने किया, हर पल मैं ही मैं, मगर हकीकत कुछ और ही है। क्या हमने कभी सोचा है हमारे हाथों में काम करने की शक्ति, पैरों में चलने की, आंखों में देखने की और मन में सोचने की शक्ति कहाँ से आती है? यह सब ईश्वर ने हमको प्रदान की है। कल अगर किसी कारण से यह शक्ति हमारे पास नहीं हुई तो क्या फिर भी हम कुछ कर पाएंगे? एक बार जरूर सोचिएगा। कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें इसी तरह की और वीडियोस के लिए। Thanks for watching.